आइलेंड के खिलाप पहले T20 मुकाबले को भारतिय टीम ने साथ विक्ट के बड़े अंतर से जीत लिया लेकिन दोस्तो जीत के बाद भी हर्दिक पांड़ा पर BCCI ने 5 करोड का जुर्माना लगा दिया आखिर कारगाइस आप भी जानना चाहते हैं कि हर्दिक पांड़ा पर BCCI ने 5 करोड रुपे का जुर्माना क्यों लगाया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए साथी साथ चैनल को सब्सक्राब करें बैल आकन दवाईए और नोटिफिकेशन पर क्लिक करना बिलकुल ना भूलें दोस्तो इंडिया भी एस आइलेंड के बीच में पहला T20 मुकाबला डबलिंग के मैदान पर सिरुआ जबकि दोस्तो बारिस के कारण इस T20 मुकाबले को बारे बारे ओबर का कराए गया जबकि दोस्तो आइलेंड की टीम ने सबसे पहले बैटिंग करते हुए 108 रन स्कोर बोर्ड पर लगा दिये इसमें हरी ट्रेक्टर ने 64 रन की विस्पोटक पारी खेल ला ली और इस लक्षे का पीछा करने के लिए जब भारतिया टीम मैदान पर आई तो भारतिया टीम की ओर से ओपनिंग करने आये थे दीपक हुड़ा के साथ ईसान किसन जबकि इसान किसन 26 रन मना कर आउट हो गए जबकि दीपक हुड़ा ने दो गगंचुमी छक्के और छे चोके की मदद से मात और 29 गेंदों का सामना करने के बाद 49 रन की विस्पोटक पारी खेल ला ली और इस T20 मुकाबले को भारतिय टीम ने साथ बिक्ट के बड़े अंतर से जीत लिया लेकिन दोस्तों जीतने के बाद भी BCCI ने हार्दिक पांड्या पर स्लो ओवर रेट के चलते पांच करोड रुपे का जुर्माना लगा दिया क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि स्लो ओवर रेट वहता है जो कि 90 मिनेट के अंदर 20 ओवर कराने होते हैं मगर दोस्तों ये पहला T20 मुकाबला 12 बारे ओवर का खेला गया लेकिन दोस्तों भारतिय टीम 12 ओवरों को निस्चिस समय पर नहीं कर पाई और इसलिए BCCI ने भारतिय टीम के काप्तान हार्दिक पांडिया पर 5 करोड रुपे जुर्माना लगा दिया